हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं सलमा, आपकी कुकिंग फ्रेंड। आज हम बनाएंगे Andhra Pulao या Andhra Biryani का Dalcha और Dahi की chatni। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। हमें चाहिए दो लाल टमाटर चॉप किए हुए, एक मीडियम साइज़ ऑनियन चॉप किया हुआ, थोड़ा सा कद्दू या लौकी और थोड़ा सा बैंगन जिसको हमने बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लिया है। One teaspoon garlic ginger paste, one teaspoon लाल मिर्च powder, two tablespoon cooking oil, two tablespoon कच्चा नारियल का पेस्ट, दो चार लौंग, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, वन बाई फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक कप इमली का जूस जिसको हमने एक बड़े नींबू जितने इमली को गर्म पानी में भिगोकर निकाल लिया है। और हम लेंगे एक कप चना दाल जिसको हमने दो घंटे के लिए पानी में भिगोकर रख लिया है। सबसे पहले हम चना दाल को कुकर में पाँच छः विजिल आने तक अच्छे से गला लेंगे। अब एक घेटनी की मदद से इसे हम अच्छे से घेंट कर इसका पेस्ट बना लेंगे। अब एक कढ़ाई में तेल डालकर इसे गर्म होने दें और इसमें डाल दें लौंग और दालचीनी और प्याज। अभी प्याज को नरम होने तक इसे थोड़ा सा भूनकर पका लेंगे। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे भी अच्छे से भून लेंगे। अब जाएगा हरी मिर्च, इसे भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें टमाटर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए पका लेंगे। अब इसमें लौकी, बैंगन और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसे टमाटर की Gravy में अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट पका लेंगे। अब इसमें लास्ट में इमली का जूस डालकर इसे लिड लगाकर पाँच मिनट तक तरकारी को पकने के लिए छोड़ देंगे। चलिए अब देख लेते हैं, सब्जियां नरम हो चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी घेंटी हुई दाल। अब हमें जितना गाढ़ा चाहिए उतना पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। जब dalcha बन जाए तो स्टोव बंद करने से पहले हम ऐड कर देंगे इसमें कच्चे नारियल का पेस्ट। अब इसे एक और मिनट पका लेंगे और हरा धनिया डालकर स्टोव को बंद कर देंगे। हमारा dalcha तैयार है। चलिए अब जल्दी से देख लेते हैं कि Dahi की chatni को कैसे बनाया जाए। इसके लिए हम लेंगे एक कप अच्छे से फेंटा हुआ ताज़ा दही।
थोड़ी बारीक कटी हुई प्याज और बारीक कटा हुआ टमाटर और थोड़ा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हरी मिर्च बारीक कटी हुई। हाफ टी स्पून नींबू का जूस, स्वाद अनुसार नमक। दोस्तों, अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इन सभी चीज़ों को फेंटे हुए दही में डालकर मिक्स कर लेंगे। दालचा और Dahi chatni के बिना Andhra Biryani इनकम्प्लीट है। Biryani का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, देख लीजिएगा। बस बड़ी ही आसानी से हमारी दही की चटनी बनकर तैयार हो गई है। दोस्तों, ये इतनी सिंपल है, खाने में उतनी ही टेस्टी होती है। इस फ्रेश टेस्टी क्रीमी Dahi chatni को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.